Friends welcome to my channel mathematics studies. आज हम B B S C six semester की बुक डायनामिक्स के चैप्टर नंबर फाइव के एक्सरसाइज फाइव पॉइंट वन का लेक्चर नंबर थर्ड देखेंगे। देखो, ये है हमारा example number seventh. Example number seventh करने से पहले मैं आपको एक दो चीज़ें बताती हूँ। जैसे वैसे तो मैंने आपको बेसिक लेक्चर वन में बता दिया था, बट यहाँ पे एक बार और देख लो कि अगर एम पी एच मतलब माइल्स पर आवर को अगर हमें कन्वर्ट करना है जैसे फिट पर सेकेंड की फॉर्म में, तो उसको हम ट्वेंटी टू बाई फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करते हैं फिट पर सेकेंड के लिए, ठीक है। उसके बाद अगर हमें टन्स को एल बीज़ में कन्वर्ट करना है तो टू टू फोर ज़ीरो के साथ हम मल्टीप्लाई करते हैं। जो ये टर्म, दो टर्म्स है ना, ये आपकी फिफ्थ और सिक्स्थ चैप्टर में बहुत यूज़ हैं, हर एक क्वेश्चन में यूज़ होंगी। तो ये इनका आप अच्छे से देख लो कि माइल्स पर आवर को अगर फिट पर सेकंड में कन्वर्ट करना है ट्वेंटी टू बाई, जैसे इस तरीके से ना होता है पाई के लिए ट्वेंटी टू बाई सेवन, तो बस इसको ट्वेंटी टू बाई फिफ्टीन ही करना है, इस तरीके से याद करो, ठीक है। ट्वेंटी टू बाई फिफ्टीन अगर माइल्स पर आवर को, ये बस लर्न करने के लिए बता रही थी, ठीक है। माइल्स पर आवर को अगर फिट पर सेकंड में कन्वर्ट करना twenty two by fifteen, tons को एल बीज में करना है तो हर जगह ही करोगे आप, लगभग बहुत सारे क्वेश्चन है, टू टू फोर ज़ीरो के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। अब आओ क्वेश्चन पे, क्वेश्चन क्या बोल रखा है आपका, देखो। A train whose mass is twenty tons, एक ट्रेन है जिसका मास ट्वेंटी टन्स दे रखा है, ठीक है। Moves at the rate of sixty miles per hour, sixty miles per hour की स्पीड से है वो। ऑल्सो वन जो वन यार्ड होता है ना, वो हमारा थ्री फीट के इक्वल होता है। ये बात तो आपको पता होगी वैसे, जनरल हम डेली यूज़ में भी इस बात को लेके आते हैं कि वन यार्ड हमारा थ्री फीट के इक्वल होता है, ठीक है। तो इस तरीके से होगी। देखो क्या आप दोबारा से, एक ट्रेन है जिसका मास ट्वेंटी टन्स है, ठीक है। मास कितना दे दिया हमारे ट्वेंटी टन्स, तो सबसे पहले हम एल बीज वगैरह की फॉर्म में देंगे, ठीक है। इसको सभी को एक जैसी फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे। तो जो हमें मास है वो कितना दे रखा है ट्वेंटी टन्स, तो twenty into four zero L Bs हो जाएगा, ठीक है। Moves at a rate of sixteen miles per hour, मतलब जो हमारी इनिशियल वेलोसिटी है ना वो दे रखी है, मतलब कि यू की वैल्यू दे रखी है, क्या दे रखी है sixty miles per hour, that is sixteen to twenty two by fifteen से मल्टीप्लाई कर देंगे, राइट। अब जो ये वैल्यू कैंसिल वगैरह करके आपकी वैल्यू आ जाएगी एटी एट फीट पर सेकेंड, ठीक है। ये हो जाएगा इस तरीके से। तो ये आपको कितना दे दिया, मास दे दिया, इनिशियल वेलोसिटी दे दी। After steam is shut off, जैसे ही स्टीम को हम शट ऑफ कर देते हैं, it brought to rest by brakes in five hundred yards. इन जैसे ही हम स्टीम को शट ऑफ कर देते हैं तो वो हमारी जो ट्रेन है वो रेस्ट में आ जाती है, मतलब फाइनल वेलोसिटी ज़ीरो हो जाती है उसकी। In twen five hundred yards, five hundred yards मतलब उसका डिस्टेंस है वो फाइव हंड्रेड यार्ड्स दे रखा है एस की वैल्यू, लेकिन क्योंकि हमने ये फिट वगैरह में चेंज किया तो इसको भी हम आ, फिट वगैरह में ही चेंज कर लेंगे, तो इसके मल्टीप्लाई कर देंगे अगर आप थ्री से, तो ये आपका फिट में चेंज हो जाता है, फिफ्टीन हंड्रेड फिट हो जाएगा, ठीक है। हमें निकालनी रिटार्डेशन, एक्सेलरेशन आएगी बस आपकी नेगेटिव फॉर्म में तो उसको ही हम रिटार्डेशन बोलते हैं assuming it to be uniform ठीक है? तो हमें रिटार्डेशन बतानी है इसके अंदर रिटार्डिंग रिटार्डेशन एक्सेलरेशन भी रिटार्डेशन और फोर्स भी। तो फोर्स के लिए हमें क्या चाहिए? मास इंटू जैसे फोर्स के लिए हमें चाहिए मास इंटू एक्सेलरेशन होता है, बस यहाँ पे रिटार्डेशन होता है इस केस में। तो मास इंटू रिटार्डेशन हमें चाहिएगा, ठीक है? उसके लिए रिटार्डेशन निकालनी पड़ेगी। तो रिटार्डेशन मतलब एक्सेलरेशन ही है एक टाइप से। तो देखो अब फॉर्मूला जैसे यहाँ पे वी और यू और एस हमें गिवन तो हम लास्ट वाला v square equals to u square plus two F S वाला फॉर्मूला लगा देंगे। यहाँ पे जैसे वी स्क्वायर वी की वैल्यू जैसे ज़ीरो है माइनस ऑफ़ एटी एट का square equals to two F into S five fifteen hundred यहाँ से एफ़ की वैल्यू आ जाएगी आपकी minus of nine sixty eight normal C calculation अपनी सॉल्व कर लेना three seventy five feet per second square. ये जो नेगेटिव का साइन आया ना, इसका मतलब यही है कि रिटार्डिंग ही एक्सेलरेशन है माइनस का साइन का मतलब। अब मुझे क्या निकालना था? Force force is equal to mass into retardation या फिर मास इंटू जो हमारी नेगेटिव एक्सेलरेशन है वो बोल सकते हैं हम, ठीक है? तो ये मतलब हो गया इसका। तो या तो आप कर दो इसको रिटार्डेशन, इसको नाम दे दो, ये रिटार्डेशन हो गया। अगर आप इसको रिटार्डेशन बोलोगे तो फिर नेगेटिव लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो nine sixty eight three seventy five feet per second square, ठीक है? ये आ गया। उसके बाद हमें निकालना है फोर्स। फोर्स होता है जैसे मास इंटू यहाँ पे क्योंकि रिटार्डिंग फोर्स निकालना है तो मा फोर्स रिटार्डेशन लिख देना, रिटार्डेशन फोर्स लिख लेना। तो मास कितना था हमारा, यहाँ पे वैल्यू हमने निकाली twenty into two two four zero L Bs हमारा हो गया था ट्वेंटी तो भूल गए, तो इस तरीके से हो गया था। और इंटू में जो हमारा रिटार्डेशन फोर्स आया वो वाला, तो nine sixty eight upon five seventy five इस तरीके से इसको आप सिंपल सॉल्व कर लेंगे तो आपका इस तरीके से जो आंसर है वो आ जाएगा, ठीक। तो अगर आप चाहें तो इसको ये जो फॉर्म आएगी वो हमारी पॉन्डल्स की फॉर्म में आएगी, अगर आप चाहें तो इतना भी कर सकते हैं, बट क्योंकि आपका क्वेश्चन टन्स में दे रखा था, अगर आपको वापस टन्स वेट में इसको कन्वर्ट करना है तो पहले तो आप इसको एलबीज़ में कन्वर्ट करोगे। वन एलबीज़ है ना वो थर्टी टू पॉन्डल्स के इक्वल होती है, ठीक है। तो पहले जैसे पॉन्डल में आंसर आए तो इसको थर्टी टू से डिवाइड कर देना, फिर इसको जैसे थर्टी टू से डिवाइड करोगे तो वन बाई थर्टी टू आ जाएगा। अब ये किसमें आ गया है, जैसे हमारा एलबीज़ वेट में आ गया, फिर टन में भी कन्वर्ट करना है तो one by two two four zero से और डिवाइड कर देना तो आपका टन वेट में आंसर आ जाएगा। अदरवाइज इतना भी आपका ठीक ही है, ओके। तो इस तरीके से था आपका एग्जाम्पल नंबर सेवन्थ। एक ट्रेन थी जिसका मास दे रखा, कुछ भी नहीं था, बस इसमें ये था कि आपको जो यूनिट्स है ना वो कन्वर्ट करनी आ जाए, ये सिखा रहे हैं आपको इस एग्जाम्पल में। एक ट्रेन है जिसका मास ट्वेंटी टन्स दे रखा है, ये हमने लिख दिया, जो कि मूव करी at the rate of sixteen miles per hour, U दे दिया। आफ्टर जब स्टीम शट ऑफ हो जाती है तो वो है ना फिफ्ट फाइव हंड्रेड यार्ड्स के बाद अपने आप से रुक जाती है, ब्रेक्स आ जाते हैं। ब्रेक्स के ऊपर ऑलवेज याद रखना रिटार्डेशन ही आती है, तो हमें रिटार्डिंग फोर्स निकालना था। रिटार्डेशन फोर्स होगा जैसे हमारे पास मास इंटू रिटार्डेशन एक्सेलरेशन, तो हमने रिटार्डेशन एक्सेलरेशन निकाली, इस फॉर्मूले की आपसे इसमें पुट कर दी। बस क्या था कि टन्स को हम एल में टू टू फोर जीरो के साथ प्रोडक्ट करके निकालते हैं। इनिशियल एम पी एच को हम ट्वेंटी टू बाई फिफ्टीन की मल्टीप्लाई करके निकालते हैं। अगर हमें यार्ड्स को फिट के अंदर कन्वर्ट करना है तो मल्टीप्लाई थ्री करते हैं। तो इस तरीके से आपकी जो वैल्यूज़ हैं वो चेंज हो जाती हैं। तो ये था आपका एग्जाम्पल नंबर सेवन्थ। अब हम देखेंगे एग्जाम्पल एट्थ। देखो example number eighth, and engine and train weight two hundred tons and the in, देखो एक इंजन और ट्रेन मतलब उसका वेट दे रखा है, टोटल इंजन का और ट्रेन का मिक्स टू हंड्रेड टन्स दे रखा है। And the engine exert a pull of three one by two tons. Exert a pull मतलब इतना फोर्स लगाता है इंजन, कितना फोर्स लगाता है, इतना three one by two tons. The resistance to the motion of train is, कितना रेजिस्टेंस दे रखा है मोशन का ट्रेन के साथ, फोर्टीन एलबीज वेट पर टन। एक टन के अकॉर्डिंग फोर्टीन एलबीज है तो दो सौ दस टन के अकॉर्डिंग कितना होगा, दो सौ दस इंटू में फोर्टीन एलबीज वेट पर टन हो जाएगा। अ, मतलब फोर्टीन मल्टीप्लाई कर देंगे। Find the time of the train will take to acquire velocity of, कितना टाइम लगेगा अगर उसको इतनी वेलोसिटी चाहिए रेस्ट से, मतलब इनिशियल वेलोसिटी ज़ीरो दे दी स्टार्टिंग में ही बोल रखा है। तो सबसे पहले मैं आपको फोर्स बताती हूँ किस तरीके से निकलेगी आपकी अफेक्टिव फोर्स, क्योंकि यहाँ पे एक तो फोर्स ये वाली लग रही है, ठीक है, three of one by two tons वाली, ठीक है, और एक लगेगी हमारी the resistance to the motion of train, एक रेजिस्टेंस वाली। तो अफेक्टिव फोर्स क्या होगी वो हम देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले इन्होंने ये बोल रखा है कि the engine exert a pull of this, तो फोर्स जो प्रोड्यूस होगी बाय the engine वो कितनी है, कितनी देरी, three one by two, three two ज़ा six plus one seven by two हो गया जैसे ये, ठीक है, seven by two tons weight. अब हम क्या करेंगे, क्योंकि टन को मुझे करना है किसमें, हम यहाँ पे इस तरीके से लेंगे, सारी वैल्यूज को करेंगे कन्वर्ट, तो एलबीज़ के अंदर कन्वर्ट करेंगे और एलबीज़ से फिर करेंगे पॉन्डल्स में कन्वर्ट, जैसे पीछे, क्योंकि हमें जैसे यहाँ से उल्टा करना था तो पहले फिर जैसे मैंने यहाँ पे आपको क्या करवाया था पिछले क्वेश्चन में, टू टू फोर जीरो से डिवाइड कराया था, थर्टी टू से डिवाइड कराया था। यहाँ पे हमें पहले इसको एलबीज़ में कन्वर्ट करना है फिर पॉन्डल में, तो इसको हम करेंगे seven by two into two two four zero और इंटू में क्या हो जाएगा थर्टी टू। ये किस चीज़ में, एलबीज़ के लिए हमने इससे मल्टीप्लाई किया, फिर एलबीज़ को पॉन्डल में कन्वर्ट करने के लिए होता है, तो ये आ गया इतने पॉन्डल्स, ठीक है, seven by two into two two four zero into thirty two poundals ये आ गया। अब क्या है फिर रेजिस्टेंस फोर्स है हमारे पास। अब देखो क्या है कि एक इंजन इसका वेट इतना, the resistance to the motion of train is fourteen lbs weight per ton. एक टन के अकॉर्डिंग कितना है तो चौदह के अकॉर्डिंग कितना होगा, two hundred ten into fourteen, और एलबीज़ में आ गया ये अब, और इसको कितने पौंडल में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या कर देंगे, थर्टी टू से प्रोडक्ट कर देंगे, तो ये क्या हो गया, पौंडल में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। अब जैसे ये फोर्स आ गया, ये हमारा रेजिस्टेंस वाला फोर्स आ गया, अगर इफेक्टिव निकालेंगे हम, अगर हम इफेक्टिव निकालेंगे तो इस फोर्स में से इसको माइनस कर देंगे तो हमारा इफेक्टिव आ जाएगा। तो क्या होगा, जैसे seven by two into two two four zero into में thirty two minus of two hundred ten into fourteen into में थर्टी टू, ये आ गया, ठीक है। जब आप इसको नॉर्मल सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा four nine zero zero into thirty two poundals.
इतना समझ आ गया, क्या कुछ भी नहीं किया, फोर्स निकाला है। क्वेश्चन बहुत ईजी है इसके कि जो force produce by the engine है वो इतना दे रखा है, तो इस तरीके से कन्वर्ट कर दिया। रेजिस्टेंस हमारा है पर टन दे रखा था two hundred ten into fourteen करके और पॉन्डल्स में कन्वर्ट कर दिया तो इतना हो गया। इफेक्टिव निकाला तो इनमें से माइनस कर दिया, ठीक है, क्योंकि हमें इफेक्टिव की नीड होगी। उसके बाद हमें क्योंकि मास भी दे रखा है तो वो कितना होगा, टन्स में तो लेंगे नहीं, एलबीज़ में लेंगे, तो two two four zero lbs आ गया हमारा इतना वेट, ठीक है, ये हो गया। अब क्वेश्चन दोबारा से रीड करूँगी मैं कि क्या क्या और गिवन है। An engine and train weight ये हो गया, and the engine exert a pull ये हो गया था। रेजिस्टेंस हमारी बात होगी। फाइंड द टाइम, टाइम हमें निकालना है, ठीक है। Find the time the train will take to acquire velocity of इतनी velocity from the rest, U zero दे रखा है। वी की वैल्यू हमें ये है thirteen miles per hour, miles per hour को इसमें कन्वर्ट करेंगे फिट पर सेकंड की फॉर्म में, तो हम क्या करेंगे इसके मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी टू बाई सेवन से फिफ्टीन, तो forty four metre per second square आ गया, ठीक है। अब जैसे मुझे टाइम निकालना है तो यहाँ पे जैसे मास भी है हमारे पास और फोर्स भी है, तो उससे हम एक्सेलरेशन निकाल सकते हैं। तो पहले हम एक्सेलरेशन निकाल लेते हैं, तो वो क्या होगा, जैसे फोर्स अपॉन हमारा क्या हो जाएगा मास, तो फोर्स की value four nine zero zero into thirty two upon में four one zero into two two four zero, इसको सिंपल सॉल्व करके one by three of feet per second square आ गया, ठीक है, ये वाली वैल्यू आ गई। उसके बाद जैसे हमारे पास ये सारी टर्म्स आ गई, सिर्फ और सिर्फ हमारा क्या निकालना रह गया, टाइम। तो लगा दो फॉर्मूला, क्या लगेगा, जैसे v equals to U plus F T, यही लगता है जब हमारे पास एफ बी मतलब वी भी है यू भी है एफ भी है, सिर्फ टाइम निकालना है तो यही फॉर्मूला लगेगा। तो यहाँ पे पुट कर दो, वी हमारा फोर्टी फोर, यू हमारा ज़ीरो, वी की value one by two, one by three और इंटू में टी, तो फोर्टी फोर इंटू थ्री हो जाएगा हमारा वन थर्टी टू सेकेंड्स, ये हो गया हमारा T and this is our required solution. Okay, तो बस सिर्फ मेन बात ये थी कि आपको लिमिट्स चेंज करनी आनी चाहिए। ओके, तो ये था आपका एग्जाम्पल नंबर एट्थ। देखो example number ninth, and engine and a train weight two hundred metric ton. एक इंजन और ट्रेन का मतलब पूरे का जो वेट दे रखा है वो टू हंड्रेड मीट्रिक टन दे रखा है। And the engine exert a push of five metric ton, engine है वही एग्जर्ट कर रहा है पुश फाइव मीट्रिक टन का, फाइव मीट्रिक टन वेट का। Find the tension in the coupling, tension बतानी है हमें कितनी होगी कपलिंग के अंदर। If the engine alone weight is, अगर इंजन का अकेले का वेट सिक्सटी मीट्रिक टन है, the resistance being equal to ten K G per ton, तो हमें क्या बतानी है कि what find the tension in the coupling. Tension in the coupling हमारी क्या होगी वो हमें बतानी है इसके अंदर, ठीक है। तो सबसे पहले जो जो गिवन है वो देखो। सबसे पहले तो जो इंजन का मास है वो हमारा सिक्सटी मीट्रिक टन है, तो जो हमारी ट्रेन का है कितना बचेगा, two hundred minus sixty, one forty metric ton. तो मास ऑफ इंजन देखो, कितना दे रखा है? सिक्सटी मीट्रिक टन। एक मीट्रिक टन में वन थाउजेंड के जी होता है, तो हमारा कितना हो जाएगा, जैसे sixty into one thousand K G. Similar अगर हम मास ऑफ ट्रेन देखें तो two hundred minus sixty one forty into में थाउजेंड ऑफ के जी हो गया इतना, ठीक है। उसके बाद देखो क्या बोल रखा है कि engine and a train weight two hundred metric tons and engine exert a push of five metric tons weight. जो इंजन है वो इतना फोर्स लगाता है, तो फोर्स ये तो पिछले क्वेश्चन की तरह ही है, force produce by the engine कितना दिया था, कितना दे रखा फाइव मीट्रिक टन्स, मतलब फाइव इंटू में वही अगर के जी वेट में आप कन्वर्ट करोगे तो इसको, क्योंकि यहाँ पे मीट्रिक टन्स वेट है तो यहाँ पे इंटू में थाउजेंड करके के जी वेट हो जाएगा। और के जी वेट जैसे पहले एग्जांपल में मैंने आपको कराया था, के जी वेट की जगह ग्राम न्यूटन भी हो सकता है, तो इस तरीके से वैल्यू आ गई, ठीक है। ग्राम नहीं, इसको हम जी बोलते हैं, जी न्यूटन, ठीक है। तो ये हो जाता है, यहाँ पे जी की वैल्यू होगी हमारी अलग अलग, उसके अकॉर्डिंग जैसे हमारी यूनिट्स होती हैं, ठीक है, वो हम बाद में देखेंगे। तो यहाँ पे जी होता है, ये वो ग्रेविटी वाला जी है, ये force produce by the engine is this, ठीक है। के जी वेट को हम जी न्यूटन लिख सकते हैं, वन के जी weight equal to one G newton, तो ये वैल्यू हो गई। उसके बाद क्या बोल रखा है कि find the tension if the engine along weight is sixteen, the resistance being equal to ten K G per ton. जो रेजिस्टेंस है ना वो हमारा टेन के जी पर टन दे रखा है रेजिस्टेंस, तो इस ये क्या है एक के लिए, मतलब टू हंड्रेड। अगर टेन के जी पर टन है तो two hundred into ten K G करेंगे ना हम, तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी जैसे रेजिस्टेंस की two hundred into ten K G weight, that is K G weight को भी हम यहाँ पे जी न्यूटन में कन्वर्ट कर देंगे तो इस तरीके से हो जाएगा। अगर मैं अब इफेक्टिव फोर्स की वैल्यू निकाल लूँ तो वो क्या आएगा, इस फोर्स में से इसको माइनस कर दे तो क्या आ जाएगा, जैसे थ्री थाउजेंड जी न्यूटन, ठीक है, ये वैल्यू आ गई। तो हमारी ये आ गई इस तरीके से। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक बार और क्वेश्चन को देखेंगे कि क्या किस तरीके से है कि एक इंजन और एक ट्रेन है जिसका वेट दे रखा था इस तरीके से। Engine can exert a push of five, जो इस तरीके से वो फाइव कर सकता था पुश मीट्रिक टन, तो इसको चेंज किया जी न्यूटन में ले लिया हमने, जी न्यूटन में ही लेना है ये फोर्स, ठीक है। आ, फिर उसके बाद हमारी ये भी दे रखी थी कि पर टन के अकॉर्डिंग कितना है, तो हमने माइनस किया, इफेक्टिव फोर्स आ गया। अब हम क्या निकालेंगे यहाँ पे, यहाँ पे हम निकालेंगे एक्सेलरेशन की वैल्यू, क्योंकि देखो फोर्स आ गया, हमारे पास मास भी है, तो हम क्या निकालेंगे यहाँ पे एक्सेलरेशन निकालेंगे सबसे पहले, ठीक है। ये जो वैल्यू हमें पूरे के लिए निकालनी है, मतलब जैसे टू हंड्रेड है ना, ये ऐसे अलग अलग नहीं, टू हंड्रेड पूरे के लिए निकालेंगे एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन निकालो क्या होगा, फोर्स अपॉन मास, क्योंकि force is to mass into acceleration होता है, एक्सेलरेशन की वैल्यू निकालेंगे तो फोर्स अपॉन मास हो जाएगा। जैसे फोर्स यहाँ पे हमारा ये वाला आया है जी न्यूटन, तो अगर हम न्यूटन वगैरह की फॉर्म में जी की वैल्यू देखते हैं तो वो नाइन पॉइंट एट होती है। अगर हम डाइंस वगैरह हम देखते हैं तो हमारी वैल्यू अलग चेंज हो जाती है इसके अंदर, ठीक है। अगर पौंडल्स में देखें तो थर्टी टू वैल्यू हो जाती है इस तरीके से, तो यहाँ पे नाइन पॉइंट एट है। अपॉन में मास हमारा कितना है टू हंड्रेड, क्योंकि टोटली देखेंगे, और इंटू में थाउजेंड, तो इसका आंसर आ जाएगा zero point one seven metre per second square. ये हो गया जहाँ पे जो हमारा अब इस तरीके से आ गया इतना। यहाँ पे इन्होंने क्या बोला कि टेंशन इन द कपलिंग बतानी है, अगर इंजन अलोंग वेट कितना है, रेजिस्टेंस, ये सब कुछ बोला क्योंकि टेंशन इन द कपलिंग बतानी है हमें, तो हमें बतानी है मेन टेंशन, ठीक है, कि कितनी टेंशन होगी जब हम उनको कपल करेंगे इंजन को ट्रेन को, तो वो किसके इक्वल होगा जब हम फोर्स निकालेंगे अफेक्टिव फोर्स ट्रेन पे और जो हमारा रेजिस्टेंस होगा ट्रेन की वजह से, तो अगर हम उन दोनों को ऐड कर देंगे तो हमारी इतनी टेंशन आ जाएगी, इतनी टेंशन लगी है अफेक्टिव फोर्स और जो हमारा रेजिस्टेंस हो गया ट्रेन की वजह से। अफेक्टिव ट्रेन जो फोर्स होगा वो भी किसकी वजह से, ट्रेन की वजह से ही, और जो मतलब पूरे पूरे उसकी वजह से, पूरे ट्रेन वगैरह की वजह से, ठीक है, और जो रेजिस्टेंस होगा वो भी हमारा ट्रेन की वजह से। तो देखो सबसे पहले हम निकालेंगे अफेक्टिव फोर्स ट्रेन पे, तो force capital force capital F से भी फोर्स को डिनोट कर देते हैं, आ, हम पी से भी कर देते हैं फोर्स को डिनोट। तो क्या होगा, मास इंटू एक्सेलरेशन, मास कितना लेना, पूरी ट्रेन का कितना है यहाँ पे, अ, अगर हम पूरी ट्रेन के मास की बात करें तो उसकी वैल्यू हमारी कितनी होगी, अ, व, अ, ये one four zero into thousand करेंगे, क्योंकि हम किसकी बात करें, ट्रेन की, ठीक है। तो यहाँ पे मास ले लो वन जीरो फोर, यस, ठीक है, इंटू में एक्सेलरेशन हम ले लेंगे ज़ीरो पॉइंट, क्योंकि हम कपल की बात कर रहे हैं, कपल होने में कितना लगेगा, तो हम रेजिस्टेंस भी ट्रेन का ही लेंगे और क्या भी लेंगे, हमारा इफेक्टिव फोर्स भी ट्रेन का ही लेंगे। अगर फिर हम उनको ऐड कर देंगे तो इतनी टेंशन लगेगी, इतनी टेंशन होगी हमारी ट्रेन को कपल होने के लिए इंजन के साथ। ये तो हमारा पूरे के लिए निकाला हमने अभी तक जो निकाला है, ठीक है, एक्सेलरेशन वगैरह। अब कितनी टेंशन प्रोड्यूस होगी जब हम उसको इसके साथ कनेक्ट करेंगे, तो वो क्या होगा, फोर्स हम किसका लेंगे, ट्रेन का, क्योंकि कपल किसके साथ होना है, इंजन के साथ होना है, तो हम ट्रेन का ही तो इफेक्टिव फोर्स लेंगे और उतना रेजिस्टेंस लेंगे ट्रेन का और उनको ऐड कर देंगे, तो जो आंसर आएगा वही हमारी कपल होने में दिक्कत कि इतना टेंशन लगेगी हमें उसको कपल करने में। तो मास इंटू एक्सेलरेशन करना है सिर्फ, जैसे ये न्यूटन में आया है, अगर आप इसको केजी वेट में कन्वर्ट करना चाहें तो one by nine point eight से डिवाइड कर देंगे, और मीट्रिक टन्स में कन्वर्ट करना चाहें तो फिर थाउजेंड से और डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो जैसे ये आंसर आया, इसको one point one by nine point eight से डिवाइड कर दो, इंटू में वन बाई थाउजेंड से डिवाइड कर दो, तो ये हमारा मीट्रिक टन्स में हो जाएगा जो कि टू पॉइंट वन आएगा, ठीक है, इस तरीके से। उसके बाद है अगर हमें निकाल, अब ये वाली वैल्यू होगी, उसके बाद रजिस्टेंस और निकालना है, रजिस्टेंस क्या होगा वन फोर्टी। देखो क्या था ये हमारा, जैसे आ, अगर एक के लिए हमारा अगर देखें तो क्या था, टेन के जी पर टन है, तो ये वन फोर्टी इंटू में टेन अगर हम करें तो क्या हो जाएगा यहाँ पे फोर्टीन हंड्रेड के जी।
वेट। अगर इसको भी मीट्रिक टन में कन्वर्ट करना है, अगर पहले आप उसको वैसे कन्वर्ट करना चाहिए जी एन लगा के फिर उसको थाउजेंड से डिवाइड करना चाहें तो आपकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, one point four metric tons weight, ठीक है। उसके बाद ये टू पॉइंट वन और वन पॉइंट फोर को अगर ऐड कर देंगे तो कपल होने में इतनी आपको टेंशन लगेगी। थोड़ा बहुत तो याद करना है इसके अंदर कि ये फॉर्मूला आपको किस तरीके से निकालना है। कपल करने के लिए जो आपको टेंशन निकालना है ना, वो ऐसे निकलती है कि कपल किसके साथ करना है हमें, इंजन के साथ, तो हम ट्रेन की वैल्यू देखेंगे, अफेक्टिव वाले के भी, रेजिस्टेंस के भी, उनको ऐड करेंगे और फिर जो आएगा वो आएगा आपका किसके लिए, इंजन के लिए। अब मास ऑफ इंजन लिया था हमने पहले, ये दिया था पहले, इतना तो हमें पूरे के लिए लेना है, इंजन प्लस ट्रेन के लिए, फिर हमें जो ये फोर्स वगैरह की वैल्यू आएगी ना वो हमें अलग अलग से लेनी है, ठीक है। तो फिर हमने बता दिया कि कपल होने में कितना ज़्यादा उसको लगेगा टेंशन, तो हम उनको ऐड कर देंगे, ठीक। Thank you guys for watching my video. Please do like, share and subscribe to my channel. Thank you so much.